नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस तरीके के जब घर देखता हूं दोस्तों, दोस्तों यूँ कहें तो दिल से बुरा लगता है दोस्तों। अगर आप पूरा पैसे खर्च कर रहे हैं एक घर मालिक होने के नाते, तो मिस्त्री और जो भी दोस्तों साइट सुपरविज़न में हैं उनका ये कर्तव्य है कि आपको सही और सटीक घर बना करके दिया जाए। इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि आपका जब घर बनते हैं तो मिस्त्री पे अगर सारा काम आप छोड़ देते हैं तो वो कौन-कौन सी गलती करते हैं और इस घर में क्या-क्या गलती किया जा रहा है। मतलब इस घर को देखने के बाद में आपके पास इतना एक्सपीरियंस आ जाएगा दोस्तों कि जब आपका घर बन रहा होगा तो उसमें गलती की गुंजाइश बहुत ही कम रह जाएगी। तो चलिए एक एक करके दिखाता हूँ और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जिनका घर बन रहा होगा उन तक शेयर अवश्य कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले घर के बाहरी हिस्से से स्टार्ट करते हैं। इस कॉलम को अगर आप देखिएगा, ठीक है, इस कॉलम को देखिएगा तो आपको जहां देखिएगा दोस्तों वहां ज्वाइंट ही ज्वाइंट दिखेगा। और साथ ही साथ दोस्तों कॉलम का अगर दोस्तों आप प्लम्बोब गिराइएगा और साहुल कीजिएगा तो कम से कम डेढ़ से दो इंच जो है वो यहाँ पे आपको कॉलम जो है वो आउट मिलेगा। तो इस तरीके से प्लास्टरिंग मेकअप तो हो जाएगा दोस्तों, लेकिन मोटा प्लास्टर होने की वजह से एक साल दो साल के बाद में वो झड़ना स्टार्ट हो जाता है। दोस्तों इस वीडियो में क्या गलती किया गया है और उसका क्या सॉल्यूशन है पूरी तरीके से बताऊंगा ताकि आपके मन में कोई कंफ्यूजन ना रह जाए। कॉलम के बगल में दोस्तों जस्ट आप देखेंगे ये जो विंडो सनसेट बनाया जा रहा था, इसमें आप देखेंगे जो ढलाई का क्वालिटी है दोस्तों, मुझे अब बताने की आवश्यकता नहीं है, आप खुद अब देखते चलिए, ठीक है। एक से एक कारनामा इस घर में आपको मिलेंगे और आपको इससे सीखना है, ठीक है। किसी का मजाक उड़ाना या फिर किसी को नीचा दिखाना हमारा मकसद नहीं है दोस्तों। ये सिर्फ इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आप सीखें और समझें और अपने घर में ये गलती ना करें। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे कवर नाम का कोई चीज़ नहीं है, ठीक है। बाहर से ही आपको जो है वो सरिया वगैरह दिख रहे हैं। अब क्या होगा दोस्तों, अभी से देख सकते हैं ये पानी के कॉन्टैक्ट में, मॉइस्चर के कॉन्टैक्ट में है, तो धीरे धीरे ये अपना दोस्तों को मैं दिखा दूं इस तरीके से दोस्तों स्ट्रेंथ अपना ये जो है वो खो रहे हैं, ठीक है। ये तो वायर है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन धीरे धीरे दोस्तों इसमें भी रस्ट लगेगा, कोरोजन लगेगा और ये सरिया भी अपना स्ट्रेंथ खो देंगे। जब सरिया अपना स्ट्रेंथ खो देंगे दोस्तों तो इस तरीके का जो ढलाई है वो भी बहुत दिन तक टिकने वाला नहीं है। छज्जा झड़ने का जो मेन प्रॉब्लम है वो इसी तरीके से आता है जब कवर का हम उपयोग नहीं करते हैं। दोस्तों इस घर से कुछ अच्छे ये जो डिज़ाइन है इसको भी आप कॉपी कर सकते हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों मैं आपको फुल व्यू दे देता हूँ, लेकिन अगर आप कॉलम में देखेंगे, चाहे यहाँ आप देख लीजिए दोस्तों, चाहे वहाँ पे देख लीजिए, ये ये घर मालिक को शायद दोस्तों पता ना चले, लेकिन एक ऐसा व्यक्ति जो house construction से जुड़ा हुआ है, ये ये जो ये जो गलती छिपाने की कोशिश की गई है ना मिस्त्री के द्वारा, ठीक है, ये सब जितने भी प्लास्टरिंग आप देख रहे हैं ऊपर से, ये सिर्फ इसलिए किया गया है क्योंकि दोस्तों कॉलम का जब कास्टिंग हुआ है और डी शटरिंग यानी कि शटरिंग को हटाया गया था, तो उस समय सरिया बिल्कुल हवा में एक्सपोज था और उसको बचाने के लिए इस तरीके से खाना पूर्ति किया गया। तो ये आपके घर के लिए आप देख सकते हैं छः सरिये का जो है वो कॉलम बनाया जा रहा है, छः सरिया का उपयोग किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन लैपिंग के नाम पे देख सकते हैं जहाँ पे दो फीट कम से कम लैपिंग होना चाहिए, यहाँ पे छः इंची आठ इंची का लैपिंग दिया गया, जिसका कोई मतलब नहीं है। तो दोस्तों अगर आप एक मिस्त्री का काम करते हैं तो जाहिर सी बात है कोई भी दोस्तों छः सरिये का और आठ सरिये का जो है वो अगर कॉलम बनवा रहा है तो जाहिर सी बात है उसको बिल्डिंग को ऊपर ले जाना है। लेकिन आप इस तरीके का काम करेंगे तो बेचारे चाहते हुए भी दोस्तों, पैसा रहते हुए भी इस बिल्डिंग को तो ऊपर ना ले जा पाएंगे। और साथ ही साथ दोस्तों लैपिंग के लिए आप इतना ख़राब अगर व्यवस्था करेंगे, इसके ऊपर अभी दोस्तों छत ढालनी बाकी है, लैपिंग के लिए जगह ही नहीं बचेगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो गलती है उसको आपको समझना होगा। फिफ्टी डी का कम से कम लैपिंग आपको देना है। अगर आप मिस्त्री हैं समझ गए होंगे फिफ्टी डी मैं क्या बोल रहा हूँ। दोस्तों यहीं पे लिस्ट ख़त्म नहीं होता है, चलिए मैं और आगे आपको दिखाता हूँ। और यकीन मानिए दोस्तों ये सारे गलती अगर आप अपने साइट पर खोजने लगे ना, या तो मिस्त्री सीख जाएगा और नहीं तो दोस्तों ठेकेदार उनको कितना भी जल्दीबाजी करने के लिए कहे वो जल्दीबाजी नहीं करेगा, क्योंकि उनको पता है कि आपको अगर जानकारी आ गई दोस्तों तो फिर आप अपने घर को अपने तरीके से बनवाएंगे। और यही काम हमारा चैनल करता है कि आपको हर एक जानकारी बिल्कुल घर बैठे, शायद आप अभी बैठे होंगे, लेटे होंगे और हमारे वीडियो का आनंद ले रहे होंगे, तो इस चीज़ को सीखिए और अपने फील्ड पे लागू कीजिए। दोस्तों लिंटल बीम देना अच्छी बात है, लेकिन क्या इस तरीके से जो लिंटल बीम दिया जा रहा है क्या किसी हद से किसी एंगल से क्या सही है क्या? आप देख सकते हैं इसमें कवर बिल्कुल भी नहीं दिया गया है, ठीक है, ये फेस पे बिल्कुल है। अब मान लीजिए दोस्तों इसमें मैं आपको आगे की बात बताता हूँ दोस्तों, इसमें आज न कल क्या होगा कि इसमें पाइप डालने के लिए दीवार की कटिंग होगा। और दोस्तों आप देखेंगे बिल्कुल यहाँ पे, यहाँ पे अगर जगह नहीं है, यहाँ पे अगर जगह नहीं है दोस्तों, तो वो एक इंच का जो पाइप होता है, ठीक है, पच्चीस एम एम का जो पाइप होता है, उसको कैसे डालेगा? जाहिर सी बात है दोस्तों कॉलम का या फिर बीम का जो ये सरिया है उससे छेड़छाड़ करना होगा। तो घर का बाहरी क्षेत्र हो दोस्तों या फिर अंदर का पार्ट हो, आपको कवर जरूर से दिलवाने हैं। और कॉलम में वाइब्रेटर का इस्तेमाल आपको जरूर से करवाना है। वाइब्रेटर का इस्तेमाल नहीं करेंगे दोस्तों, ये चीज़ें बिल्कुल दोस्तों इंजीनियर होने के नाते ये सब काम बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। ये देखिए काम किया गया है, ठीक है, किसी के पैसों को इस तरीके से बर्बाद नहीं कीजिए। आप देख सकते हैं दोस्तों ये कॉलम है, ठीक है, इसमें क्या गलती किया गया आपको ये भी दिखा देता हूँ। ये जो नीचे से कॉलम आया दोस्तों, यहीं पे जो है वो इसका साइज देख सकते हैं एक से डेढ़ इंची दोस्तों यहाँ पे शटरिंग को यहाँ पे ना लगा करके दोस्तों यहाँ पे लगाया गया, ठीक है। और इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पे लेवल डिफरेंस आ गया है। अब इसको क्या किया जाएगा कि प्लास्टरिंग किया जाएगा। जो हाफ इंची का जो प्लास्टरिंग होता है दोस्तों, उसको अब इसमें डेढ़ से दो इंच का करना होगा। और जितना ज़्यादा मोटा प्लास्टर होगा उसका उतना ही ज़्यादा झड़ने का जो है वो चांस भी होता है। तो ऐसा नहीं है कि आपका घर एक बार बन जा रहा है तो उसमें दिक्कत नहीं आएंगे, मिस्त्री काम करके चले जाएंगे, ठेकेदार अपना पैसा वसूल लेंगे। लेकिन दोस्तों छः महीना साल भर के बाद आपको अपने घर में क्रैक्स दिखेंगे ना, वो क्रैक्स आपके दिल तक पहुंचेंगे दोस्तों कि कितना हमने खर्चा किया था और क्या मिस्त्री ने काम किया है। दोस्तों ये गलती यहीं पे नहीं रुकता है, ठीक है, आगे भी मैं आपको दिखा रहा हूँ।
ये जो सीढ़ी बनाया जा रहा है दोस्तों, जो सबसे पहला स्टेप होता है ना, उसको हम जानबूझ के दोस्तों एक्स्ट्रा हाइट लेते हैं। जो राइजर मान लीजिए छः इंच का है तो इसको छः इंच प्लस लिया जाता है, चूंकि यहाँ पे जब टाइलिंग होता है, ठीक है, तो उस समय दोस्तों यहाँ पे पहले मोटार लगाया जाएगा, जिस तरीके से स्लोप बनेगा उतना मोटार लगा करके दोस्तों टाइल्स लगाया जाता है, तो इसलिए एक्स्ट्रा लेता है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइल्स मिस्त्री ज़रूर से फंसेगा, चूँकि इसका जो हाइट है वो बहुत ही कम लिया गया है। अब दोस्तों टाइल्स इसके लेवल में उसको लाने के लिए या तो ज़्यादा मसाला भरना होगा और नहीं तो दोस्तों बहुत ही कम मसाला लगाना होगा। तो इस तरीके से काम होगा तो टाइल्स उखड़ने का, टूटने का खतरा भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। दोस्तों house construction में अगर सबसे ज़्यादा किसी चीज़ की आवश्यकता होती है तो वो होती है एक्सपीरियंस की। जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं है दोस्तों, बिल्डिंग तो कोई भी बना देगा इस तरीके से, ये देख सकते हैं ना, ये भी बिल्डिंग बना हुआ है, ठीक है, लेकिन ये कितने दिन तक चलेगा, क्या-क्या प्रॉब्लम आएगी, ये तो मैं आपको अभी से बता दे रहा हूँ। और लिख लीजिए दोस्तों, एक से डेढ़ साल में जो प्रॉब्लम मैं बना रहा हूँ, गिना रहा हूँ दोस्तों, वो चीज़ें आएंगी ही, और ये प्रैक्टिकली हमने देखा हुआ है। दोस्तों लिंटल बीम में एक और गलती किया गया है, वाइब्रेटर तो नहीं चलाया गया, कवर नहीं दिया गया। दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको शायद वीडियो में पता चले या ना चले, आप देखेंगे दोस्तों ये वाला जो है ना, जो ब्रिकवर्क है दोस्तों और जो ये लिंटल बीम का फेस है ना, दोनों में डेढ़ इंची का फर्क है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं मोटार जो है वो गिर के यहाँ पे रुक गया है, इतना ज़्यादा यहाँ पे दोस्तों इसको बाहर की तरफ निकाला गया। तो इसको मेंटेन करने के लिए भी अगेन दोस्तों डेढ़ से दो इंच का प्लास्टर किया जाएगा या फिर दोस्तों इस बीम को काटा जाएगा। लेकिन बीम को काटने का कोई भी यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, चूँकि कवर काटा जाएगा ना, चूँकि यहाँ तो सीधे के सीधे सरिया आ जाएगा दोस्तों, इसको हम काट नहीं सकते हैं, तो मोटा प्लास्टर ही करेंगे। और अगेन दोस्तों प्लास्टरिंग झरने का खतरा बहुत ज़्यादा रहने वाला है। ये चीज़ें मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, बस आपका घर बने, मैं दिल से चाहता हूँ दोस्तों आप ये गलती ना करें। दोस्तों अगर आप वार्डरोब को देखेंगे, ये आपको शायद वीडियो में भी पता चल रहा होगा दोस्तों, अगर ऊपर से यहाँ से साहुल गिराएंगे ना, आप देख सकते हैं दोस्तों ये ये बिल्कुल एक सीध में भी नहीं है, ठीक है। तो ऐसे में दोस्तों वार्डरोब बनाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है और देखने में भी ये चीज़ बिल्कुल सही नहीं लगता अगर दीवार एक सीध में ना हो तो। बेडरूम का हाल आपने देख लिया, अब चलिए किचन का भी हाल दिखा देता हूँ, फिर वीडियो को ख़त्म कर दूंगा। दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये किचन बनाया जा रहा है। वास्तु के अनुसार तो जगह प्लानिंग सही है दोस्तों घर बनाने का, लेकिन जो मिस्त्री है ना उसने बहुत यहाँ पे गंदा काम किया है। आप देख सकते हैं ढलाई देखिए, इसकी मोटाई देखिए दोस्तों, जो चीज़ अढ़ाई इंच का होना चाहिए उसको उसने साढ़े तीन पौने चार इंच का रखा हुआ है। इसके ऊपर ग्रेनाइट लगेगा, कितना भद्दा लगेगा ये आप खुद सोच सकते हैं। कवर के नाम पे देखिए हर एक जगह दोस्तों आपको सरिया देखने को मिलेगा, ठीक है। हर एक जगह, एक जगह हो दोस्तों तो चलता है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल सरिया ऐसा लग रहा है कि बाहर प्रोटेक्शन के लिए इसने सरिया लगाया हुआ है, ठीक है। ये काम बिल्कुल गलत है दोस्तों। दोस्तों कुछ इस तरीके का हालत मिस्त्री ने कर रखा है कि जहाँ पे आप नज़र डालेंगे ना वहीं पे लगेगा कि बहुत सारा गलती किया गया है और कौन नौसिखिए मिस्त्री ने इसका काम किया है। दोस्तों तो इस वीडियो को बनाने का मतलब जो है वो किसी को भी नीचा दिखाना नहीं है, बल्कि आपको सतर्क करना है कि आप अपना काम देते हैं, सही मिस्त्री को दीजिए और आपके पास जो जानकारी हम पहुंचा रहे हैं उसको अपने साइट पे इस्तेमाल कीजिए। बहुत सारे फ्रेशर इंजीनियर भी हमसे जुड़े हुए हैं और वो लोग भी ये गलती अपने साइट पे ना होने दे। फिर मिलता हूँ दोस्तों, इजाज़त दीजिए। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।